विगत 4.5 वर्षों में यहाँ एक ईंट नहीं रखी गई, केवल एक हैंडपंप कहीं गड़ा है बस।
बातें सब खोखले दावे उन्होंने शुरू से लेकर आज तक किए हैं। मैं आपको बता दूं, कोरोना काल में हमारे विधायक यहाँ तक लुप्त रहे। चुनाव के समय हमने उनके दर्शन किए, उसके बाद वो कभी दिखे नहीं।
एनक्रोचमेंट बढ़ गया है, ट्रैफिक व्यवस्था बहुत ख़राब है, बहुत पुअर है। मैंने यही इसको बदलते देखा है, डेवलपमेंट के नाम पे कुछ भी नहीं देखा है।
नारा है सबका साथ सबका विकास, लेकिन विकास का अभाव है। साथ सबका रहा लेकिन विकास का अभाव रहा।
सिर्फ एक लाइट जो कह सकते हैं स्ट्रीट लाइट तो पूरी लखनऊ में लग रही है, वो उस समय बदली गई थी।
बंद करके लॉलीपॉप दिखाया जाता है, कहता है ये है तुम्हारा लेकिन पाओगे नहीं बेटा।
अंधे बहरों की नगरी, चारों तरफ अंधेर है, सबके सब लाचार हैं, कौन सुने किसकी फरियाद।
कई जगह ऐसी जो माफियागिरी रहती थी, गुंडागर्दी रहती थी, जो बड़े बड़े माफिया वसूली होती थी, आज व्यापारी उससे तो दूर है और अपना व्यापार सुकून से भयमुक्त हो गया।
सभ्यताओं के क्रमिक विकास के साथ ही बड़े बड़े शहरों का विकास हुआ और जैसे जैसे बड़े बड़े शहरों का विकास हुआ वहाँ पे बाज़ारों का विकास हुआ। लखनऊ एक ऐसा शहर है जो उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना शहर आप उसको कह सकते हैं कि वो है। यहाँ पे बहुत सारे बाज़ार हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं और तमाम गतिविधियों का केंद्र आज़ादी से पहले से लेकर के आज़ादी के बाद भी लखनऊ रहा है। ये माना जाता है, राजनीति की भाषा में कहें तो ये माना जाता है कि दिल्ली का रास्ता लखनऊ से होकर के गुजरता है। तो हम इस वक्त एक बाज़ार में खड़े हैं जो नए लखनऊ का सबसे पुराना बाज़ार है। इस बात को ध्यान रखिएगा कि नए लखनऊ का सबसे पुराना बाज़ार है भूतनाथ बाज़ार है। और जब 2017 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार यहाँ पर आई थी तो उसका एक वादा था कि इस बाज़ार को स्मार्ट बाज़ार बनाया जाएगा। और एक बात और गौर करने लायक है कि ये बाज़ार आशुतोष टंडन जो बीजेपी से विधायक हैं उनका विधानसभा क्षेत्र है और आशुतोष टंडन योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं, नगर विकास मंत्री हैं। उनके पिता लालजी टंडन भी नगर विकास मंत्री रह चुके हैं। और आपको अपने विजुअल में, अपनी स्क्रीन पर ये दिख रहा होगा कि ये बाज़ार कितना स्मार्ट हुआ है। लेकिन यहाँ पे कुछ कारोबारी हैं जिनसे हम ये जानने की, समझने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई भूतनाथ बाज़ार जो करीब 35 साल पुराना बाज़ार है वो स्मार्ट हो पाया है, नहीं हो पाया है। तो चलिए हम लोगों से बात करते हैं और उनसे समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये व्यापारी हैं, कारोबारी हैं, तो मुद्दे बहुत सारे हैं। तो यहीं से शुरू करते हैं। जी, क्या नाम है आपका?
अरविंद पाठक।
अरविंद जी, आपकी दुकान है यहाँ पे?
हाँ जी, मेरी दुकान।
जैसा हमने रिसर्च के दौरान पाया कि ये भूतनाथ बाज़ार करीब 30-35 साल पुराना बाज़ार है, इसको स्मार्ट करने की कोशिश हुई थी, बात हुई थी, और मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे सारे तार खुले हैं, सड़कें टूटी हुई हैं, पार्किंग का तो मतलब पूछना ही नहीं है।
बिल्कुल जी जी जी। हम्म हम्म हाल ही बेहाल है।
तो आप क्या लगता है आपको कि इन सारी चीज़ों के लिए जिम्मेदार कौन है?
जिम्मेदार अब सरकार ही है, और किसको जिम्मेदार कहेंगे, क्योंकि अब तक जो भी सरकारें रहीं 4.5 साल पहले तक यहाँ हर साल कोई ना कोई काम होता था, लेकिन विगत 4.5 वर्षों में यहाँ एक ईंट नहीं रखी गई, केवल एक हैंडपंप कहीं गड़ा है बस। पूरी भूतनाथ मार्केट में एक ईंट नहीं रखी गई, किसी प्रकार का कोई काम नहीं। आप यहीं पे नालियाँ देख लीजिए, आप यहीं पे सड़कें देख लीजिए।
एक बात और भी हुई थी ना कि सारे जो तार हैं, चूंकि मैं लखनऊ रहा हूँ,
सरकार बनी थी तो 6 महीने बाद ही जब आपका इसका चुनाव हो गया था पार्षदी वाला और मेयर साहब का चुनाव हो गया था, तो माननीय मेयर साहब, मंत्री जी अपने आशुतोष टंडन जी और नगर आयुक्त से लेकर सारे गणमान्य अधिकारी इस बाजार में आए थे और बाकायदा व्यापारियों के साथ मीटिंग की थी और ये घोषणा की गई थी कि लखनऊ में 5 मॉडल बाजार बनाए जाएंगे, जिसमें प्रायोरिटी पे भूतनाथ बाजार को लिया गया था। शायद यही उनके मन में रह गया, इसीलिए उन्होंने मॉडल बाजार के नाम पे 1 रुपये का काम यहाँ नहीं किया। आज तक 1 रुपये का काम नहीं हुआ। भूतनाथ बाजार में पिंक टॉयलेट तक नहीं बनाया गया, दसों बार जगह दिखाई जा चुकी है।
ये तो इतना पुराना बाज़ार है, बहुत ही बड़ा बाज़ार है, जितनी भीड़ हम लोग देख पा रहे हैं, वाकई क्या ये सच है कि इसका डेवलपमेंट सिर्फ राजनीतिक वजहों से नहीं हो पा रहा है या कुछ कारोबारियों की भी दिक्कतें हैं जिनकी वजह से नहीं हो पा रहा है?
देखिए, प्रदेश सरकार में सबसे बड़ी बात है इच्छा शक्ति की बहुत बड़ी कमी है। बातें सब खोखले दावे उन्होंने शुरू से लेकर आज तक किए हैं। मैं आपको बता दूं, कोरोना काल में हमारे विधायक यहाँ तक लुप्त रहे। चुनाव के समय हमने उनके दर्शन किए, उसके बाद वो कभी दिखे नहीं। हम उनको हमेशा टीवी पे देखते हैं। नगर विकास की बहुत अहम जिम्मेदारी उनके कंधों पे है और मुझे नहीं लगता कि इस सरकार में अब कुछ समय बचा है या आगे इनके हम दावों पे यकीन कर सकते हैं, और हम इनसे सारी उम्मीद अब छोड़ चुके हैं।
लेकिन अगर आप लोग, चूँकि आप बड़े कारोबारी लोग हैं, अगर आप लोग उम्मीद छोड़ेंगे तो फिर ये कैसे आम आदमी कोई खरीदारी करने आता है भूतनाथ मार्केट में, बहुत सारी चीज़ों की फैसिलिटी वो खोजता है, पूरा गोमती नगर जो पूरा विस्तार है, पूरा डेवलप हो रहा है, उधर का आप देखते जाइए तो उधर से तो कोई आएगा ही नहीं फिर तो आप लोगों की तरफ।
देखिए, यहाँ पे बाजार में बहुत बड़ी मार्केट, लखनऊ शहर में कम से कम 6000 कॉलोनियाँ इलीगल हैं। अगर उसको इन्होंने कहा था कि हम इसको लीगलाइज करेंगे, जब आप किसी फंसी हुई बिल्डिंग को लीगलाइज करते हैं, उसमें नए व्यवसाय खुलते हैं, नई चीज़ें आती हैं, तो सरकार का रेवेन्यू बढ़ता है, व्यापार बढ़ता है। लेकिन इन्होंने बुनियादी चीज़ों पे ही काम नहीं किया तो व्यापार कैसे बढ़ेगा? और ये सारा नगर विकास का जिम्मेदारी है जो इन्होंने पूरी तरीके से जिसका निर्वाह किया ही नहीं।
सहमत हैं क्या आप इससे, जो अभी कह रहे थे कि नगर विकास मंत्री ने अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन नहीं किया? या
बिल्कुल सर, मैं 100% सहमत हूँ।
क्या नाम है आपका, क्या करते हैं आप, किस चीज़ की दुकान है?
मेरा नाम परमजीत सिंह है, मेरा बिजनेस है, रेडीमेड गारमेंट की है मेरी।
रेडीमेड गारमेंट्स की दुकान है आपकी। कितने दिनों से है ये दुकान आपकी?
मुझे 22 साल हो गए।
कितना बदलता देखा आपने पूरे इस बाजार को, भूतनाथ बाजार को?
इसको बदलते ये देखा है, ये कंजस्टेड हो गया है, एनक्रोचमेंट बढ़ गया है, ट्रैफिक व्यवस्था बहुत ख़राब है, बहुत पुअर है। मैंने यही इसको बदलते देखा है। डेवलपमेंट के नाम पे कुछ भी नहीं देखा है,
डेवलपमेंट के नाम पे आप कुछ भी नहीं देखा?
कुछ नहीं देखा हमने।
मतलब कोई है जो ये कह सकता है कि हाँ कुछ तो डेवलप हुआ होगा पिछले 30-35 सालों का ये बाजार है?
कुछ तो देखिए, कुछ तो बच्चा जब पैदा होता है तो वो बड़ा होता है, डेवलपमेंट वो कुछ नेचुरल चीज़ें होती हैं।
तो
लेकिन एक बच्चे की हाइट इतनी रह जाए, एक की बढ़िया हो जाए, तो ये भी आपकी डाइट पे निर्भर करता है। वही डेवलपमेंट देखा है हमने।
देखिए, बाज़ार का डेवलपमेंट तो नहीं, व्यापारियों ने डेवलपमेंट किया है।
जो जैसे कि अच्छा
बड़े बड़े शोरूम भी आए हैं, मार्केट बढ़ा है, कस्टमर बढ़ा है, लेकिन सुविधाएं नहीं बढ़ी हैं। ये जो भी सुविधाएं जो भी है, ये कहिए तो कस्टमर हमारा इतना अच्छा है कि इस कंजस्टेड मार्केट में भी आता है और बड़ी अच्छी।
कि मजबूर है, कि मजबूर है।
हाँ, मजबूर है, मजबूर कह सकते हैं, या हमारी मेहनत है हम व्यापारियों की जो ऐसी वैरायटी रखते हैं, ऐसी चीज़ें रखते हैं कि वो आता है यहाँ पर। गवर्नमेंट की वजह से कोई सुविधाओं से नहीं आता है, ये हमारी अपनी सुविधा, हमारी जो काबिलियत है। और स्मार्ट बाजार न बन के हम स्मार्ट बने हैं, हमारे व्यापारी स्मार्ट बने हैं, स्मार्ट शोरूम बने हैं, उससे व्यापारी कस्टमर आ रहा है। लेकिन गवर्नमेंट से जैसे बताया कि हाँ 6 महीने बाद ही यहाँ मीटिंग हुई और उन्होंने हमने जो नहीं मांगा था वो भी उन्होंने कहा था हम ये दे देंगे, लेकिन इसमें से कुछ हुआ नहीं। सिर्फ एक लाइट जो कह सकते हैं स्ट्रीट लाइट तो पूरी लखनऊ में लग रही है, वो उस समय बदली गई थी, उसके अलावा कुछ नहीं। हमने इंटरलॉकिंग टाइल्स की मांग की, हमने रोड सही कराने के पिंक टॉयलेट की मांग की, अभी तक कोई कुछ हुआ नहीं। इससे पहले ये होता था कि कोरोना आ गया, 2 साल हम कोरोना में परेशान रहे तो कोई डेवलपमेंट हो नहीं पाया। अब कह रहे हैं कि अब करेंगे, अब पास हो गया, लेकिन अभी तक कोई धरातल पे जो कह सकते हैं वो कोई काम अभी नहीं है, सिवाय जो कहते हैं समर्सिबल, वो ज़रूर 2-3 पानी के पीने की व्यवस्था के लिए लगे हैं। उसके अलावा कोई एक काम ऐसा नहीं लगता कि हम लोग, हाँ, हम लोगों ने अपने बाज़ार को स्मार्ट ज़रूर बनाया है कि हम अपनी वैरायटी से और अपनी क्वालिटी से हर तरह के सामान यहाँ मिलते हैं, इस वजह से यहाँ कस्टमर आता है।
बेचने का तरीका भी बदला है क्या आप लोगों ने? जैसे कि एक तो ट्रेडिशनल बाजार चुकी है, आदमी आता है आपकी दुकान पे खरीदारी करता है चला जाता है। ये कोरोना पूरा रहा, लॉकडाउन रही चीज़ें, उस दौरान आप लोगों ने कैसे सरवाइव किया था?
उस दौरान सर्वाइव हम लोग तो घरों में थे, उसके बाद भी हमने सरकार का साथ दिया। हमने गरीब तबके के लोग या जिनको भी जो ज़रूरत थी तब भी हम निकले कोरोना काल में, और लोगों की जो भी ज़रूरत थी उनकी पूरी की, चाहे खाने पीने की हो, किसी तरह की सुविधा हो, लेकिन हम घर में बैठे थे। और आज भी गवर्नमेंट क्या कर रही है कि हमारे ही टैक्स से लोगों को बांट रही है।
चाहे वो राशन हो, जो भी हो, फ्री है तो कहाँ से आता है हमारे टैक्स से। तो उसी में से अगर हमारा भी कुछ डेवलपमेंट कर देते तो शायद हम लोग उनके बहुत आभारी होते। लखनऊ को कोई बाजार, खाली भूतनाथ नहीं, लखनऊ के सभी बाज़ारों की यही पोजीशन है कि अतिक्रमण का बोलबाला, ट्रैफिक व्यवस्था कहीं नहीं। तो ये चीज़ें सरकार पता नहीं क्या सोचती कि भाई व्यापारी तो है, वो तो हमको टैक्स देगा ही, और दुधारू गाय है उसको दूते रहो चलते रहो, ये चीज़ें।
अच्छा, एक जनरल परसेप्शन हम लोग जब राजनीति में पढ़ते हैं तो एक ये आता है कि भारतीय जनता पार्टी का जो कोर वोटर है, खासतौर से शहर का, वो कारोबारी वर्ग है। तो ये पूरी सरकार जो 2017 में बनती है, 312-300 प्लस सीटें आती हैं, तो कहीं ना कहीं तो कारोबारी साथ रहा ही है। तो अब क्या शिकायतें हैं, मुख्य शिकायत क्या है आपकी बतौर कारोबारी?
बतौर कारोबारी और बतौर जो है वोटर्स का, कि इनका जो नारा है सबका साथ सबका विकास, लेकिन विकास का अभाव है। साथ सबका रहा लेकिन विकास का अभाव रहा, इसलिए ये दिक्कतें हैं। और वही पीड़ा सबको आ रही है कि 4 साल 5 साल हो गए हैं, ना मंत्री ना विधायक ना पार्षद, कोई यहाँ का विकास के नाम पे कुछ काम नहीं हुआ है। बस साथ के नाम पे कि सब लोग साथ, तो वो इसलिए कि जो आपने बताया है कि यहाँ पे लोग जो है उन्हीं के उस पे पार्टी के नाम पे दे दे रहे हैं, लेकिन पार्टी का कोई काम नहीं हुआ है।
अच्छा,
मजबूरी भी है, व्यापारी कहाँ जाएगा ये बताइए, किसको सरकार, अगर किसी और की भी सरकार आई तो उन्होंने भी कुछ नहीं दिया है।
मजबूरी है बस, इसलिए।
हाँ, गुंडागर्दी बढ़ जाती है, किसी में क्राइम बढ़ जाता है, किसी में कुछ, तो व्यापारी कुछ मिलता नहीं है। सिर्फ व्यापारी थोड़ी सुविधा चाहता है, वो भी शायद गवर्नमेंट नहीं दे पाती।
और व्यापारियों ने सरकार का बहुत साथ दिया कोरोना काल में भी, वैसे भी देते हैं, टैक्स से लेकर के कभी भी कोई भी सरकार का कोई प्रतिनिधि आता है तो यहाँ पे सब लोग, हम लोग जैसे अभी जुटे हैं, सब लोग उनका सम्मान करते हैं। लेकिन विकास के नाम पे पूरा विकास अभाव है। जो उनका नारा है वो अभाव का नारा है।
आप कुछ कह रहे थे?
हाँ, मैं कह रहा था कि हम लोग लखनऊ व्यापार मंडल से जुड़े हुए हैं। ये हमारे लखनऊ व्यापार मंडल के कोषाध्यक्ष बड़े भाई। कोरोना काल में लखनऊ व्यापार मंडल ने बाकायदा मुख्यमंत्री राहत कोष में चंदा भी दिया। एक ठीक ठाक रकम ये लोग जाके देकर आए, 11 लाख रुपए। ये व्यापारियों का दिल था। और उसके बाद सेकंड कोरोना काल के बाद इन लोगों ने दो छोटी छोटी मांगे रखी कि जो 3 महीने दुकानें बंद रही हैं उसका जो फिक्स चार्ज है बिजली के बिल का और हाउस टैक्स का, केवल उतना ही माफ़ कर देते तो व्यापारियों को ये लगता है कि सरकार ने हमारे बारे में सोचा, लेकिन हमें बंद करके लॉलीपॉप दिखाया जाता है, कहता है ये है तुम्हारा लेकिन पाओगे नहीं बेटा।
आपके साथ खड़ी है।
तो हमारी मजबूरी, हमें बस उन्हीं दाएं बाएं की चीज़ों पे लड़ा के, क्योंकि हम जाएंगे कहाँ, हमारी मजबूरी है कि हम भाजपा को जाके वोट दें। लेकिन हर चीज़ की मजबूरी का अंत किसी ना किसी दिन होता है। अब ये सरकार भी सोच ले, किसी भी मजबूरी का अंत किसी ना किसी दिन होता है। 4.5 साल में 1 मीटर रोड, 1 मीटर नाला इस भूतनाथ मार्केट में तो नहीं बना है। जहाँ बना होगा मुझे नहीं पता, जहाँ रहता हूँ वहाँ भी नहीं बना और जिस मार्केट में व्यवसाय करता हूँ वहाँ भी नहीं बना है।
ये नवंबर का महीना चल रहा है, दिसंबर और जनवरी सिर्फ 2 महीने हैं, इसके बाद चुनाव आ जाएगा।
तो इसी सड़क से तो मंत्री जी भी निकलेंगे, विधायक भी निकलेंगे आपसे वोट मांगने के लिए, वो इस जाम में फंसते नहीं है क्या?
नहीं, उससे पहले पुलिस बुला दी जाती है, सारी चीज़ें हटा दी जाती हैं। मंत्री जी को वही दिखाया जाता है जो उनको दिखाना चाहिए। सारे अवैध कब्जे हटा दिए जाते हैं। उस दिन मना कर दिया जाता है कि यहाँ पे मत आइए, यहाँ पे मत लगाइए। सबका हिस्सा बटा हुआ है, सब लोगों की मिली भगत है। यहाँ पे अवैध कब्जे, सब पुलिस प्रशासन, नगर निगम, सबकी आपस में लेन देन है। उस वजह से मंत्री जी जिस दिन आते हैं यहाँ पे एक आध बार उद्घाटन करने के लिए माननीय ब्रजेश पाठक जी भी आए, उस दिन सबको हटा दिया गया, उस दिन सब कुछ साफ था।
मंत्री नहीं, पूरे अधिकारी आते हैं, सब आते जाते हैं, क्या देखते नहीं?
सांसद भी हैं, गृह मंत्री यहीं के हैं, स्थानीय
सब देखते हैं,
सब कुछ तो है लखनऊ में, अटल बिहारी वाजपेयी यहाँ
हैं।
सब आते जाते
वाजपेयी
के सांसद रहे,
भी हैं,
जी का रहा क्षेत्र
फिर
सब आते जाते
रहा, राजनाथ सिंह जी का क्षेत्र है, लेकिन कोई नहीं दिखता है क्योंकि सब वो देश सेवा में हैं और यहाँ शहर की सेवा में कोई नहीं, कोई विकास नहीं है।
हाँ, हाँ।
नहीं, हम ही
शहर की सेवा होगी कैसे?
ड्राइवर।
हैं। शहर का विकास, मैं ये नहीं कहूँगा शहर का तो विकास हो रहा है, जो ये हमारे मार्केट का विकास नहीं होता कहीं भी।
आप चूंकि
शहर का तो फ्लाईओवर, रोड्स सब बन रही, बहुत चीज़ें, लेकिन जो हम बाज़ार में जो सबसे ज़्यादा टैक्स पेयर हैं उनकी नहीं कोई सुन रहा है।
मतलब किसी भी देश की जो अर्थव्यवस्था होती है वो कारोबारियों पे टिकी होती है, कारोबारियों के टैक्स पे, पैसे पे, वो दोनों तरफ के हैं, वो आम लोगों के लिए भी है और वो सरकार के हिसाब से भी है। क्या सोचते हैं आप, चूँकि अमीनाबाद में कारोबार करते हैं, अमीनाबाद में आपकी दुकान है, मैं वहाँ व्यक्तिगत तौर पे गया हूँ 3 साल पहले, और आप अभी भूतनाथ में हैं,
व्यापारी पूरी तरह से उपेक्षित है। उपेक्षित का मतलब होता है मेरी तरफ किसी का ध्यान नहीं है, और वो इसलिए ध्यान नहीं है कि वो जानता है कि व्यापारी बहुत ज़्यादा विरोध नहीं करता है, झगड़ों में नहीं फंसता है। तो दूसरी बात यह है कि 18 तरह के इनडायरेक्ट टैक्सेस व्यापारी देता है, जिससे सरकारें चलती हैं, और वो टैक्सेस बाज़ारों से चलती हैं। यानी बाज़ार में दुकानें हैं, कस्टमर आता है, चाहे हम किसी भी तरह का टैक्स आप जोड़िए, 18 तरह के इनडायरेक्ट टैक्स गवर्नमेंट को व्यापारी कलेक्ट करके देता है गवर्नमेंट को।
थोड़ा एलोबोरेट करेंगे क्या, थोड़ा आम लोग भी समझ सकें कि एक कारोबारी, जैसे हम लोग कई बार कह देते हैं ना, हाँ हाँ,
भाई हमने जीएसटी कलेक्ट किया, वो गवर्नमेंट को दिया, हमने नगर निगम का टैक्स दिया, हमने वाटर टैक्स दिया, और कितनी तरह के एडवर्टाइजमेंट करते हैं उसको नगर निगम का टैक्स दिया, हाउस टैक्स दिया, कोई टैक्स आप जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं जो हम ऑलरेडी पूरी लाइन ऑफ एक्शन है भाई, डायरेक्ट टैक्स इनकम टैक्स हो गया, उसके अलावा सारे टैक्सेस जो हैं वो हमारे थ्रू ही जाते हैं। हमारे हाँ इनकम टैक्स तो देंगे देंगे, वो तो चलिए आम आदमी भी दे रहा है, लेकिन वो कलेक्टर हम ही हैं, उसके व्यापारी ही उसका टैक्स का कलेक्टर है।
और इनकम टैक्स तो आप देंगे ही देंगे,
बस यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है कि ये बाजार के माध्यम से ही सारा टैक्स जाता है। अगर गवर्नमेंट अपनी तरह से देखे कि उसको रेवेन्यू चाहिए और अच्छा रेवेन्यू चाहिए तो उसको बहुत ज़्यादा कीमत नहीं आनी है यहाँ पे कॉस्ट लगाने में। अगर वो नालियाँ बना दे, सड़कें बना दे, यहाँ पे कुछ सुविधाएं दे दे, बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं आएगी, बेसिक डिमांड है।
ये तो बेसिक डिमांड होती है ना, ये तो बेसिक है।
और दूसरी बात मैं ये कहता हूँ, जो चीज़ जिस चीज़ के लिए बने, हमारे देश में सबसे बड़ी अव्यवस्था ये है, मूत्रालय हो तो मूतने के लिए होना चाहिए, नाली है तो पानी नाली का विकास निकास होना चाहिए, सड़क है तो चलने के लिए होनी चाहिए। लेकिन हमारे देश में सब कुछ उल्टा है। आप देखिए, पलट के देखिए, घुमा के देखिए, सड़क पे चलने की जगह नहीं है, गाड़ियां खड़ी हैं, नालियों में पानी नहीं है, हम नालियां बंद पड़ी हैं।
गाड़ियां खड़ी हैं,
तो ये सब व्यवस्था का हिस्सा है। इसको बहुत लंबा खींचेंगे तो बहुत बड़ी है। सरकार जिस दिन चाहेगी, जिस दिन उसकी will power जागेगी, उस दिन ये सब 5 मिनट के काम है, बहुत लंबे चौड़े काम नहीं है। और कोई परियोजना नहीं लानी है इसके लिए, कोई प्लान नहीं लाना है 5 ईयर का, 5 दिन के काम है। 5 दिन में हमारा बाजार सुधर सकता है अगर कोई चाह ले तो।
हो क्यों नहीं पा रहा है? मैं बेसिकली ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ।
देखिए, ना हो पाने के बहुत बड़े कारण है।
कि
30.5% खाली नगर निगम टैक्स लेता है। अभी आप देखिए लखनऊ के अंदर नगर निगम जोन 1 में 16 करोड़ रुपए का खाली ऑटो पार्ट्स का सामान खरीद लिया गया, जो कंडम गोदाम में रख दिया गया। अब ये बहुत बड़ा घोटाला है खाली लखनऊ शहर के साथ, लेकिन कुछ दिनों में सब ठंडा हो गया, कोई कार्रवाई नहीं हुई, पूरे टैक्स हमारा बर्बाद हो गया। यही पैसा अगर विकास के काम पे लगता तो शायद हमें कुछ मिलता। मैं आपको देखूं, शहर के बाहर के बड़े विकास में तो इन लोगों की नज़र है जहां पे बड़ा काम है, लेकिन जो शहर की बुनियादी सुविधाएं हैं या गली मोहल्ले और जो इस तरह की चीज़ें, उनमें कहीं सरकार का कोई ध्यान नहीं है। कोई नेता, कोई मंत्री, कोई कभी हालचाल पूछने नहीं आया।
जैसे कि मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ तो आप लोगों से बातचीत से पहले भी पता चला कि आप लोग व्यापार मंडल के जो संगठन है उससे जुड़े हुए लोग हैं। आप लोगों की बात क्यों नहीं सुनी जा रही है? वजह क्या निकल के क्या आ रहा है? देखिए, एक आम व्यापारी है, मान लीजिए वो ठेले वाला है या खोमचे वाला है, उसकी पहुंच हो सकता है कि नगर विकास मंत्री तक तो नहीं होगी। आप लोगों की तो डायरेक्ट पहुंच तो है ना, कम से कम व्यापार मंडल के प्रतिनिधि होने के नाते मिल लेते हैं आप लोग, फिर क्यों नहीं बात सुनते हैं आपकी?
हाँ, मिल लेते हैं, हम लोग मिल लेते हैं, आश्वासन पा जाते हैं, घर आके बैठ जाते हैं, सांत्वना मिल जाती है।
सांत्वना मिलती है, मिल लेते हैं।
और जो कोरोना कोरोना लोग कर रहे हैं, कोरोना 2020 में आया, सरकार 2017 मार्च में बनी थी। 17 मार्च से 18 मार्च, 19 मार्च, 20 मार्च, 3 साल पूरे काम करने के मिले थे। 3 साल में वो काम नहीं हुआ, वो 1.5 साल बता के कि कोरोना आया, तो कोरोना यहीं नहीं आया, कोरोना सब जगह आया। और कोरोना का बाकी विकास पे क्यों नहीं असर पड़ा जहाँ ये कर रहे हैं, चाहे एयरपोर्ट हो या बाकी चीज़ें जो भी हो, हाईवे हो, सिर्फ इस मार्केट पे ही क्यों असर पड़ा?
इतनी आसानी से क्यों मानते हैं?
और हाँ, मेरी बात समझिएगा, मेरे हिसाब से मिनिमम 50 से 60 करोड़ रुपए जीएसटी ये मार्केट साल में देती है। ये मार्केट मैं मिनिमम बता रहा हूँ, 50 से 60 करोड़ जीएसटी इनकम टैक्स ये मार्केट देती है। वो साल में उसका 10% अगर इस मार्केट पे खर्चा कर दे, केवल 10%, तो यहाँ का व्यापारी गुणगान करने लगे उनका।
तो ये आंकड़े जैसे जो आप फ्लोट कर रहे हैं आंकड़े मेरे सामने कि 60 करोड़ का जीएसटी कलेक्शन,
यहाँ 48 से 50 बड़ी ज्वेलरी शॉपें हैं, 48 से 50। अब आप सोच लीजिए कि 1000 स्क्वायर फीट, 1200 स्क्वायर फीट की अगर ज्वेलरी शॉपें हैं जिनका टर्नओवर करोड़ों में, तो खुद ही अंदाजा हो जाएगा क्या जाता है क्या नहीं जाता।
तो ये आंकड़े आप मंत्री जी के सामने नहीं रखते क्या, या सरकार के सामने, सरकार के प्रतिनिधियों के सामने कि भाई इतना देना है?
अब कैसे वो कहते हैं भाई बजट की कमी है,
उनको तो खुद ही पता है, उनको रखने की
उनको सब पता है,
सब बजट की कमी है।
जरूरत क्या है।
उनको तो पता।
ये तो अच्छी बात है कि वो भी
अच्छा, एक चीज़ बताइए,
हाँ
व्यापारी है।
आप कह रहे हैं ना कि मंत्री सुनते नहीं, किसानों का आंदोलन कितने क्या महीने हो गए?
हाँ,
10 महीने,
एक साल हो गया, करीब करीब
एक साल हो गया।
एक साल हो गया।
26 नवंबर को हो जाएगा।
सुनिए, वो तो इतनी तादाद में बैठे हैं, जाम लगाए हैं, तो हम लोग की कौन सुनने वाला है? हम लोग तो उस स्तर पर जा भी नहीं सकते हैं।
ओवर कॉन्फिडेंस, मेरी बात समझिए, ओवर कॉन्फिडेंस विकास से सरकार नहीं बनेगी।
हम लोग उस स्तर में जा भी नहीं पाएंगे, सुनने वाला कौन बैठा है?
सरकार तो मंदिर बनना, उससे सरकार बन जाएगी, काम खत्म है।
हो क्या रहा है कि पब्लिक क्या सोच रही है, पब्लिक को क्या लगता है कि जैसे एक चीज़ पब्लिक तो खुद ही कुछ मतलब क्या कहें, मूर्ख है या समझदार है, I don't know, वो क्या बताती है, उनका ऐड करती है, आपको वैक्सीनेशन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, आपने फ्यूल प्राइस बहुत हाइक किया, वैक्सीनेशन किया, 150 रुपये की वैक्सीनेशन अगर एक आदमी पर पड़ती है, मेरे घर के 4 लोग हैं, क्या मैं 600 रुपये नहीं खर्च कर सकता था एक बार, वन टाइम?
विकास करके क्या करना है? व्यापारी की तो मजबूरी है।
लेकिन हो क्या रहा है कि आपको बता दिया जा रहा है वैक्सीनेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप क्यों कह रहे हैं इतनी बढ़िया गवर्नमेंट का काम है, आप अप्रेज करने के बजाय आपको बता रहे हैं कि वो गलत काम कर रही है। तो यही है, ये पब्लिक जब तक रिवोल्ट नहीं करेगी तब तक कुछ होने ही नहीं है। और यहाँ जो अभी तक आप पूछ रहे हैं ना कि क्यों नहीं हुआ, ये हमारी अपनी गलती है, हम मांग ही नहीं रख पा रहे हैं उतने एग्रेसिव होके। और जब रखते हैं तो एक सांत्वना, एक अपना हमको पुड़िया मिलती है कि ये लीजिए आप घर बैठ के खाइए, मौज करिए, बस that's it.
अच्छा, व्यापारियों से जब हम बात कर रहे हैं तो एक दो चीज़ें और बड़ी निकल के आती हैं। एक तो जीएसटी का मुद्दा है जो 2017 में लागू हुई जीएसटी, उसकी वजह से जो परेशानियां शुरुआत में आई, क्या वो परेशानियां अब भी बरकरार हैं कि वो सॉर्ट आउट हो गई हैं समय के साथ?
नहीं, उसकी आदत पड़ गई है हम लोगों को, बस सीधी सी बात है, बदला कुछ नहीं।
परेशानी को झेलने की आदत।
उस परेशानी को झेल,
जैसे हमारे घर का रास्ता अगर उखड़ा पुखड़ा है तो हम गाड़ी अपनी बदल लेते हैं, ट्रैक्टर खरीद लेते हैं कार की बजाय, ये समझ लीजिए ये पोजीशन है। आप मेरी बात समझ पाए?
मतलब मैं बिल्कुल समझ पा रहा हूँ।
मेरा घर का रास्ता खराब है तो हमने अपनी कार बेच दी और ट्रैक्टर खरीद लिया, ये पोजीशन है जीएसटी की, कि मतलब हमने उसके साथ अपने आप को बोल्ड कर लिया। क्योंकि जीएसटी में अमेंडमेंट इतने हैं, उस अमेंडमेंट को कोई भी व्यक्ति समझ ले, जीएसटी लिखने वाला समझ ले, उसको बनाने वाला समझ ले, वो अमेंडमेंट समझ नहीं सकता है। और रोज रोज नए अमेंडमेंट आते हैं, फ्रेंडली, यूजर फ्रेंडली नहीं हुआ आज तक, समझ में नहीं आया किसी को जीएसटी।
जीएसटी जब आया था तो हुआ था one nation one tax GST में, लेकिन हो क्या रहा है,
अभी 18 तरह का टैक्स तो उन्होंने गिना ही दी।
हटाए उन्होंने गिना दिया। मैं अभी इनके यहाँ चाय पीने आऊँगा टैक्स दूंगा, उसके यहाँ से सामान खरीदूंगा टैक्स दूंगा, उसके यहाँ सब मुझे टैक्स देना है, लेकिन वन नेशन वन टैक्स नहीं है। आप सीधे मैन्युफैक्चरर से टैक्स लीजिए, उसके बाद पब्लिक को मौज करने दीजिए, जितना लेना है 18 लीजिए, 28 लीजिए, 38 ले लीजिए, फिनिश कर दीजिए। और हमको केवल एक इनकम टैक्स देना हो और जो हमने वहाँ पे दिया है उस सामान को खरीद लें हम। 2 रुपये वाला 5 रुपये का पड़े, बट हमें 5 रुपये का मिले, फिर उसमें जीएसटी ना लगा हो साथ में। ये सुझाव है मेरा।
व्यापारी वो दुधारू गाय है जिसे जो भी सरकार, मैं इस सरकार की बात नहीं कर रहा हूँ, पिछली कोई कम करता है कोई ज़्यादा करता है, ये सरकार थोड़ा ज़्यादा है पिछली सरकारों के मुकाबले, कि आप इनका दूध आखिरी बूंद तक निचोड़ लीजिए, आखिरी बूंद, और दूध अगर आना कम हो तो खून भी निचोड़ लीजिए, सोटा भी मारिए, ये जाएंगे कहाँ, इनकी मजबूरी है।
खून खून नहीं।
और यही हम लोग के साथ हो रहा है।
कोरोना के दौरान कैसे सर्वाइव किया आप लोगों ने? चूँकि मैं दिल्ली में था सेकेंड वेव में, हमने देखा बहुत आफत मची हुई थी।
सर्वाइव नहीं किया, कम से कम जो रेंट वाले थे वो सब बंद करके चले गए अपनी अपनी।
क्या कुछ दुकानें बंद भी हुई हैं यहाँ पे?
बिल्कुल बंद हुई है शॉप, रेंट वाली तो बहुत बंद हो गई लोग। और जो अपने थे थोड़ा बहुत मजबूत, जो कमा के रखे थे उससे गुजारा कर रहे थे, और जिनके यहाँ अगर बीमारी हो गई तो बेचारे वो कर्जे में हो गए। आज उनकी अगर हालत देखिए तो बैंक का भी प्राइवेट भी इधर उधर कर्जा, लेकिन किससे कहेगा जाके? आदमी अपनी वो भी छिपाता है, भाई जो हो गया कर्जदार वही थोड़ा ना कहेगा कि हम कर्जदार है, तो और वो भी नहीं, हमारी जो गुडविल वो भी खत्म हो जाएगी।
अगर हम बता देंगे हमारे पास कुछ नहीं है तो कल आप हमारे पास आओगे भी नहीं।
तो सब तरह से परेशान, लेकिन फिर भी इतनी हिम्मत है व्यापारी के अंदर, सर्वाइव करता है वो। और व्यापारी अब टैक्स वसूल के गवर्नमेंट को भी देता है, लेकिन गवर्नमेंट कहीं नहीं पसीजती है कि व्यापारियों के लिए कभी। मैं ये नहीं कहता यही गवर्नमेंट, कोई भी उठा के देख लीजिए क्या दिया व्यापारियों को। मत दीजिए, हम करें हमको सुविधाएं दीजिए, हम सर्वाइव कर लेंगे, आप मत दीजिए, हम सर्वाइव कर लेंगे अपने आप को।
हमसे उनको कोई खतरा नहीं है, सीधी सी बात है। सरकार को हमसे कोई खतरा नहीं है, कोई डर नहीं है, बस सीधी सी बात यह है।
हम कितने हैं, हम कितने हैं, हम कितने हैं?
बस हम बस
लेकिन जितने भी हैं, चूंकि आपका जो कारोबार है वो इतना पैसा देता है कि कोई भी सरकार सरवाइव करती है,
5%। हाँ, हम
बिल्कुल रेवेन्यू जनरेट कराते हैं।
रेवेन्यू तो आप जनरेट करके देते हैं।
5% ना वोट दे, वो तो देना, टैक्स देना तो मेरी मजबूरी है। हम 5% वोट देना दें, जिनको 2000 रुपये और राशन मिल रहा वो वोट देंगे, या बाकी जो 2000 करोड़ रुपए का बैंक का लोन माफ हो रहा वो वोट देंगे।
नहीं, 5-6% के वोट मार्जिन में तो पूरी सरकार बदल जाती है।
तो उतने में उनका काम चल रहा है। अभी सरकार दिसंबर तक आते आते आप देखिए ये कितने कुमार, पंडित, ठाकुर, ये एक एक चीज़ को बाइफरकेट कर देंगी जितनी राजनीतिक पार्टियां हैं। और चुनाव इस पे लड़ा जाएगा, चुनाव विकास के मुद्दे पे लड़ाई कहा जाता है हमारे यहाँ।
व्यापारी भी जातिवाद से अलग थोड़ी ना है।
जो विकास के मुद्दे पे लड़ता है वो हार जाता है।
मतलब आप लोगों की जाति कारोबारी नहीं होगी ना जब वोट देने जाएंगे तो।
नहीं, कारोबार ही नहीं, देखिए उसमें भी कुछ लोग अगर करेंगे, बहुत से लोग जात में बढ़
कारोबारी जात नहीं देखता।
नहीं,
भाई
जाते हैं, उसमें भी हो गया।
मैं एक चीज़ ये कह रहा था कि जैसे आप लोग, हाँ
आज की डेट में नोटा का ऑप्शन है, लेकिन उसके बावजूद भी हम लोग सोचते हैं कि हम लोग उसको यूज नहीं करते हैं। कारण उस समय हमारी भावनाएं दूषित हो जाती हैं कि नहीं देंगे तो क्या होगा और देंगे तो क्या होगा, और इसको नहीं देंगे इसको देंगे तो क्या होगा,
अच्छा,
मेरा एक रेस्टोरेंट पॉलिटेक्निक चौराहे पे है,
इसको देंगे क्या होगा, वो कंपेरिजन हो जाता है।
लेकिन इस गवर्नमेंट में एक चीज़ और कहेंगे, जो 2 साल से कोरोना आया उसमें भी गवर्नमेंट की भी काफ़ी दिक्कतें आई, कुछ प्रॉब्लम आई।
हाँ,
अगर ये 2 साल शायद कोरोना ना होता तो हमें लगता है जो भाई यही विश्वास कि थोड़ा सा होता और मतलब
हम लोग भी बहुत मजबूती से कहते हैं।
1.5 साल,
काम होता। 1.5 साल 2 साल जो भी, अगर इतनी ज़्यादा दिक्कतें आई हैं,
1.5 साल 3 साल उसके पहले सरकार चली है, और 1.5 साल से मेरा रेस्टोरेंट बंद है, पॉलिटेक्निक पे था, 2 कोरोना काल हम झेल गए।
आर्थिक रूप से गवर्नमेंट को भी दिक्कतें आई हैं, तो उसमें
अच्छा, आखिरी सवाल करेंगे हम आपसे सब लोगों से, बतौर सरकार अच्छे काम क्या रहे हैं कारोबारियों के लिए इस सरकार के, केंद्र के, राज्य के,
ये पूछना पड़ेगा खुद सरकार के नुमाइंदों से कि कौन सा एक काम बता दो जो तुमने हमारे लिए किया है, कारोबारियों के लिए।
कारोबारियों के लिए?
किया है,
हाँ, मैं वही
आपने अभी एक सवाल किया था,
माफियागिरी खत्म हुई है, गुंडागर्दी खत्म हुई है, जिससे हम अपना व्यापार कर रहे हैं।
कारोबारी कभी नहीं परेशान था, लखनऊ के कारोबारी तो नहीं परेशान थे, बाकी पेपर जो नहीं डालता।
आपने एक सवाल किया था कि आपने अपने मंत्री जी या आपने क्षेत्रीय विधायक इनसे कोई मांग नहीं रखी, तो उसके लिए मुझे एकदम से एक गाना सड़क पिक्चर का याद आ गया, अंधे बहरों की नगरी चारों तरफ अंधेर है, सबके सब लाचार हैं, कौन सुने किसकी फरियाद। वो वाला गाना इन पे बिल्कुल सटीक बैठता है। मेरा विधानसभा क्षेत्र इन जो मंत्री जी का है उसी में मेरा आवास है और उसी में मेरा व्यवसाय है, दोनों चीज़ें उसी में। ना मैंने कभी घर पे उनकी शक्ल देखी, ना कभी बाजार में उनकी शक्ल देखी।
आखिरी सवाल का जवाब दे दीजिए कि सरकार ने अच्छा क्या किया है।
अच्छा कुछ नहीं किया।
व्यापारियों
व्यापारियों के लिए कुछ नहीं अच्छा किया है।
आप कुछ बता रहे थे कि कुछ कुछ तो अच्छा किया होगा,
देखिए, कई जगह ऐसी जो माफियागिरी रहती थी, गुंडागर्दी रहती थी, जो बड़े बड़े माफिया वसूली होती थी, आज व्यापारी उससे तो दूर है और अपना व्यापार सुकून से भयमुक्त हो गया।
संकट ये ले रही है, सरकार वसूल रही है, बचा
हाँ, मतलब ये तो एक अच्छा काम है। इसके अलावा जो हाईवेज रोड्स ये बन रही, ये भी व्यापारियों के हित में ही होती हैं। अगर हमको कोई कनेक्टिविटी अच्छी मिलती है तो हमारे व्यापार में, तो ये सब चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर जो उन्होंने बनाया है, जो बना रहे हैं, ये काफ़ी कुछ अच्छा है।
आप भी कुछ कह रहे थे।
देखिए, भय मुक्त हुआ है व्यापार। दूसरी बात यह है कि जो भी हमारे लोग हैं वो ग्राउंड लेवल पे काम नहीं करना चाहते हैं। ग्राउंड लेवल पे आकर के काम करने की बात होनी चाहिए। नई अब नया जो शगुफा है वो यही है कि आप ग्राउंड लेवल पे आकर देखें कि यहाँ पे क्या समस्या है और उसको त्वरित काम हो उस पर, तब ये समस्याएं हल होंगी। समस्याएं बहुत छोटी हैं, हम मांग क्या रहे हैं, नाली बनवा दो, सड़क बनवा दो, ये कोई मांगने की चीज़ है?
ये तो बेसिक आदमी, गांव का भी आदमी मांगता है।
नहीं नहीं, ये तो हमारे अधिकार क्षेत्र में है,
हाँ,
ये तो होनी ही चाहिए।
ये तो हमारा मौलिक अधिकार है, ये तो मौलिक अधिकार ये बिना मांगे मिलना चाहिए।
ये विकास नहीं है, ये बिल्कुल बेसिक नीड है।
ये तो मतलब चीज़ें हैं। अब आप उसको थोड़ा सा अगर देखा जाए तो ग्राउंड लेवल पे कोई मंत्री या कोई काम नहीं करता है।
ये हड़प्पा मोहनजोदाड़ो में भी थी।
दूसरे एक लेवल बहुत बड़ी चीज़ बात बताने जा रहा हूँ कि हर आदमी अपनी कुर्सी पे बैठ के अपना नफ़ा नुकसान देख रहा होता है, चाहे वो मंत्री हो, चाहे वो अधिकारी हो, चाहे जो हो। अगर ये करेंगे तो क्या लाभ होगा और ये नहीं करेंगे तो क्या लाभ होगा। तो हमारे काम न करने से उनको कोई नुकसान नहीं होता है, क्योंकि हम
तो कारोबारी भी तो मुझे लगता है कि अपने स्टेटमेंट में यही लाभ हानि देखता है, तभी वो कभी कभी खामोश हो जाता है।
डेफिनेटली वो भी कारोबारी हैं। आज गवर्नमेंट को पैसा नहीं मिलेगा, रेवेन्यू नहीं होगा तो क्या करेगा? तो आज भी मोदी जी बार बार कहते हैं ना कि कहीं ना कहीं से पैसा चाहिए। आज पेट्रोल के दाम इतने बढ़े तो क्यों बढ़े भाई? रेवेन्यू चाहिए। हमें मालूम है कि पेट्रोल और शराब दो चीज़ें ऐसी हैं जिससे कि पूरा देश चलता है, इसमें कोई सच्चाई है।
चलिए, ये आखिरी सवाल का मेरे जवाब दीजिए कि सरकार ने अच्छा क्या किया है।
नहीं, देखिए, सरकार ने कहीं ना कहीं ये गुंडागर्दी तो बंद हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ऑन the other hand ये जो वहाँ से वसूली बंद हुई है तो सरकारी वसूली बढ़ गई है, ये ऐसा व्यापारियों का मानना है।
अच्छा, आप क्या कह रहे थे आखिरी कमेंट?
मैं ये कह रहा था इस गवर्नमेंट ने क्या अच्छा किया है। अभी एक हफ्ते पहले मैंने टाइम्स ऑफ इंडिया में एक कार्टून देखा था आर.के. लक्ष्मण का। एक बंदा बैठा होता है ज़मीन पे, अपनी वाइफ से ये कहता है कि मैं अपना सब कुछ बेच दे रहा हूँ एक कार मेंटेन करने के लिए, डैश डैश। नीचे लिखा हुआ था कि मैंने 2200 करोड़ रुपए रेवेन्यू जनरेट किया है फ्यूल प्राइस हाइक करके। अब ये दो आंसर हैं, जो समझ गया है thank you है, नहीं समझा तो मैं एलोबरेट कर सकता हूँ।
तो ये थे लखनऊ के, नए लखनऊ के सबसे पुराने बाजार भूतनाथ के कुछ कारोबारी, जिनसे हमने उनके बाज़ार के बारे में समझने की कोशिश की, उनके कारोबार के बारे में समझने की कोशिश की, उनकी दिक्कतों की और उन दिक्कतों का समाधान कैसे होगा उसको समझने की कोशिश की। तो आपको ये बातचीत कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा नाम है अविनाश और आप देख रहे थे uncut. शुक्रिया।